और महादेव आपके साथ खड़े हो जाएंगे। आपके पास कोई भी मुसीबत आएगी वो आने नहीं देंगे, वो त्रिशूल देख रहे हैं ना, वो लेकर के आ जाएंगे, आपके साथ चलेंगे बिल्कुल, ठीक है ना। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका दोस्त जितेश वाधवानी। और दोस्तों यार अब मैं एक सीरीज़ चालू कर रहा हूँ ये हम, जिसमें हम क्या करेंगे, spirituality, religion, meditation, yoga, God, इन सब के ऊपर वीडियोस बनाएंगे, ठीक है। क्योंकि यार मैंने विपासना पे वीडियोस बनाए थे, आपको वो बहुत पसंद आए और आप लोगों ने ही कहा है कि ऐसे बहुत वीडियोस बनाए जाएं जिसमें स्पिरिचुअलिटी, गॉड, रिलीजियस, इन सब की बातें हो। मतलब मेरा जो भी इससे रिलेटेड एक्सपीरियंस है, मेरी जो भी नॉलेज है, मेरी जो भी अंडरस्टैंडिंग है, वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है ना। और मैं आपसे एक चीज़ और कह देता हूँ, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी डाउट्स हैं, इन सब चीज़ों से रिलेटेड आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। और जिस भी कमेंट पे ज़्यादा लाइक्स आएंगे, है ना, या फिर सेम कमेंट्स बार बार आ रहे होंगे, हम उस पर डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा मैं आपके लिए, ठीक है, उस क्वेश्चन को आंसर करते हुए। तो चलो यार इस वीडियो को अपन स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम जानेंगे कि what is Shiva, Lord Shiva क्या है, है ना, भगवान शिव महादेव वो क्या है। तो यार मैं सबसे पहले एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि भगवान शिव के बारे में कुछ भी कह पाना मेरे बस की बात नहीं है, मतलब मेरी इतनी औकात ही नहीं है कि मैं कुछ उनके बारे में कह पाऊँ। बट फिर भी जितनी भी मेरी अंडरस्टैंडिंग है, जितनी भी मेरी नॉलेज है, है ना, मेरे जो भी एक्सपीरियंसेस हैं, स्टडी है, मैं उसके बेसिस पे कोशिश करता हूँ आपको थोड़ा बहुत बताने की कि lord shiva क्या चीज़ है, क्या तत्व है भगवान शिव, ठीक है। तो चलो यार अपन इसके बारे में जानते हैं, है ना। तो देखो, अगर आप स्पिरिचुअल बुक्स की बात करोगे, रिलीजियस बुक्स पढ़ोगे, तो उसमें बताया जाता है कि जब धरती पे कुछ भी नहीं था, है ना, जब धरती में कुछ भी नहीं था, इवन अ सिंगल थिंग, तब आए थे फर्स्ट lord shiva. और lord shiva क्या थे? वो ज्योति स्वरूप थे, है ना। भगवान शिव ज्योति स्वरूप में आए थे और जो उनका शेप था वो shivling था। तो ये जो हम shivling की पूजा करते हैं, इसी शेप में ज्योति स्वरूप shivling आए थे, शिव जी आए थे, ठीक है। उसमें से निकले ब्रह्मा, विष्णु, महेश। ब्रह्मा मतलब जिनने सृष्टि की उत्पत्ति करी, जो थे जनरेटर। फिर उसके बाद निकले विष्णु जी। विष्णु मतलब क्या? ऑपरेटर, जो पूरी सृष्टि को ऑपरेट करते हैं। G for generator, O for operator. फिर आए महेश, मतलब कि डिस्ट्रॉयर, भगवान शिव, ठीक है। तो G O D God, generator, operator, destroyer, Brahma, Vishnu, Mahesh. तो इस तरीके से पूरी की पूरी सृष्टि की रचना हुई। तो जब कुछ भी नहीं था तब शिव थे, शिव में से ही सब कुछ निकला है, ठीक है। तो शिव तत्व ही है जो सबके अंदर बसा हुआ है, है ना। और इसके अलावा जब भी आप एंशिएंट ऋषि मुनीस को देखते होगे, भगवान शिव की पूजा की जाती थी, shivling स्वरूप में की जाती है उनकी पूजा, ठीक है। और जितने भी हमारे मंदिर हैं, प्राचीन से प्राचीन मंदिर, वो भगवान शिव के शिव के ही हैं। बारह के बारह ज्योतिर्लिंग हैं, है ना, सोमनाथ, वैद्यनाथ, काशी विश्वनाथ, ऐसे बारह के बारह ज्योतिर्लिंग हैं, वो सब भगवान शिव के हैं। तो मतलब भगवान शिव को महादेव भी कहा जाता है। महादेव मतलब देवों के देव महादेव, है ना। अगर आप एक एक देवता की इंडिविजुअली पूजा करो, तैंतीस करोड़ देवी देवता हैं, और दूसरी तरफ आप केवल भगवान शिव महादेव की पूजा कर लो, तो बात बराबर होती है, ठीक है। और हमारे भगवान शिव कैसे हैं? बहुत भोले हैं वो तो, मतलब एक लोटा जल से प्रसन्न होने वाले हैं, ठीक है ना। तो बहुत भोले हैं।
और इनको अगर आप प्रसन्न करना चाहते हो तो बस आप सुबह एक लोटा जल चढ़ा दीजिए, वो उसमें ही खुश हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप उनकी पूजा कर सकते हैं, है ना। आप मंडे का विशेष दिन होता है, सोमवार भगवान शिव का दिन माना जाता है, ठीक है। और सावन सोमवार होते हैं, 4 महीने भगवान शिव के होते हैं डेडिकेटेड। तो आप भगवान शिव की भक्ति कर सकते हैं, उनका आपको आशीर्वाद मिलेगा, उनकी कृपा आप पर होगी, ठीक है ना, ज़रूर होगी, ज़रूर होगी। और देवोधिदेव महादेव, महादेव भगवान शिव, इनके बारे में जितना कहा जाए कम है, बिल्कुल भी मतलब मैं कह कह के मेरे वर्ड्स ख़त्म हो जाएंगे, लेकिन भगवान के बारे में मतलब मैं क्या बताऊं आपको, आप समझ सकते हैं। इनकी भक्ति बिल्कुल निराली है, बम बम भोले हैं। और एक चीज़ और है भगवान के बारे में, महादेव के बारे में, कि इनकी पूजा सबने करी है, चाहे ऋषि मुनि हो, चाहे दानव हो, देव हो, सबके सब भगवान शिव को मानते थे। और आपको पता होगा कि रावण तो भगवान शिव का परम भक्त था, है ना। तो आपने मतलब अपने लाइफ में कितनी भी गलतियां करी हैं, यार हम इंसान हैं और हमसे गलतियां होती हैं, ठीक है ना। हम मतलब किसी को बुरा बोल देते हैं, किसी का दिल दुखा देते हैं, कुछ गलत डिसीजंस ले लेते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर मतलब गलतियों का पुतला है यार हम, और बार बार ही गलतियां करते हैं हम। तो भगवान, भगवान महादेव बैठे हैं, आपसे गलती हो गई है, आप आइए उनके पास, हाथ जोड़िए, माफ़ी मांगिए और उनसे शक्ति मांगिए कि मैं दोबारा ये गलती नहीं करूँ, वो आपको क्षमा कर देंगे, ठीक है ना। तो यार मतलब आप भगवान शिव से कनेक्शन फील करिए, आप डेली 5 से 10 मिनट उनको दीजिए। और ओम नमः शिवाय, ये इनका परम मंत्र है, पंचाक्षरी मंत्र, ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का जाप करिए। फिर उसके अलावा महामृत्युंजय मंत्र है भगवान शिव का, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। तो इस मंत्र का आप जाप करिए, इससे आप भगवान शिव के नज़दीक जा सकते हैं। तो ये हमारे परम पिता हैं यार, महादेव सदाशिव भगवान हमारे परम पिता हैं। तो जिस तरीके से हमारे पिता हमारे साथ खड़े होते हैं, है ना, हमारी हेल्प करते हैं, हर मुश्किल में हमारा साथ देते हैं, उसी तरीके से महादेव हैं जिनने हमारी आत्मा को जन्म दिया है। ये हमारे आत्मिक पिता हैं, है ना। He is our supreme soul. हम सोल हैं तो ये सुप्रीम सोल हैं, ठीक है ना। तो उसी तरीके से यार हमें भगवान शिव से भी अपना रिश्ता बनाना चाहिए, ठीक है। तो बस यार यही है, अगर आपको उनकी भक्ति करनी है तो आप उन्हें जल चढ़ा सकते हैं, सोमवार को आप उनको दुग्ध अभिषेक कर सकते हैं, पंचाक्षरी मंत्र का जाप ओम नमः शिवाय कर सकते हैं, ठीक है ना। और उसके अलावा आप पंचगव्य, मतलब 5 चीज़ें जो रहती हैं, दूध, दही, शक्कर, घी और शहद, इन सबसे आप भगवान महादेव का अभिषेक कर सकते हैं, ज्योतिर्लिंगों में जा सकते हैं, महामृत्युंजय मंत्र का जाप कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं, आप कुछ भी करके भगवान की कृपा को फील कर सकते हैं, ठीक है। और महादेव आपके साथ खड़े हो जाएंगे, आपके पास कोई भी मुसीबत आएगी वो आने नहीं देंगे, वो त्रिशूल देख रहे हैं ना, वो लेकर के आ जाएंगे, आपके साथ चलेंगे बिल्कुल, ठीक है ना। और बस यही था यार भोले महादेव सदाशिव के बारे में जो मैं आपको बताना चाह रहा था, ठीक है। तो वैसे तो lord shiva को डिफाइन किया ही नहीं जा सकता, मतलब उनकी महिमा इतनी है कि कहते जाओ कहते जाओ जीवन निकल जाएगा, लेकिन अपन कहते जाएंगे। बट ठीक है, वीडियो को शॉर्ट रखना है तो अभी मैं इसको इतना ही रखता हूँ, है ना। तो उम्मीद करता हूँ आपका जो फेथ है, जो बिलीफ है, वो lord shiva के प्रति और ज़्यादा बढ़ेगा मेरे इस वीडियो से। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरे यूट्यूब चैनल को, ठीक है ना। और जो भी क्वेश्चन है, जो भी डाउट्स हैं जिस पे आप चाहते हो मैं वीडियोज़ बनाऊँ स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड, नीचे कमेंट सेक्शन में आप क्वेश्चन को लिख दो और फिर आप उसको लाइक्स करो, शेयर करो, तो मुझे पता चलेगा कि ये कौन सा जो मोस्ट क्वेश्चन है जो आप सब लोग चाह रहे हो, तो उस पर वीडियो मैं बना दूंगा, ठीक है ना। तो चलो यार, अभी अपन इसको इतना ही रखते हैं। हर हर महादेव, बम बम भोले, नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय।